Welcome back to my channel. I hope guys कि सब लोग आज के अंदर अच्छे से वर्क करे होंगे। तो आज के वीडियो के अंदर हम जो है Post api करने वाले हैं एंड ये जो है वो तीसरा पार्ट होगा हमारा MVVM सीरीज़ का। तो सबसे पहला जो वीडियो बनाया था वो मैंने बनाया था MVVM, जिसमें हमने MVVM सीखा था, हमने गेट api इंप्लीमेंट किया था और हमने Data Binding सीखा था। उसके बाद हमने दूसरा मैंने पार्ट बनाया था जिसके अंदर हमने सीखा था कि generic api कॉल हम कैसे कर सकते हैं। हमने पहले वीडियो में सिर्फ प्रोडक्ट के लिए किया था, फिर हमने generic बनाया कि और कोई भी api हो तो आप उसको ईजिली कर सकते हो। और आज के वीडियो के अंदर हम क्या करेंगे कि उसी generic api में अभी हम post करेंगे, क्योंकि पहले दो वीडियो में तो हमने गेट किया था, तो post हम किस इस इसके अंदर किस तरीके से कर सकते हैं वो हमें आज सीखना है, ठीक है। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, काफ़ी एफर्ट है और आपको भी हेल्प हो रहा है और मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है कि इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू कर पा रहा हूँ अच्छे से टाइम दे के। एंड दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको कुछ भी क्वेरी लगे आप मुझे कमेंट करना, ठीक है, कुछ भी आपको लगे तो, और आपके फ्रेंड्स के साथ और ग्रुप में आप प्लीज़ इसको शेयर करना वीडियो को। तो इसको धीरे से शांति से करेंगे। पहले तो post होता क्या है, सिंपल post कैसे होता है, मतलब कि कोई generic वेंड्रिक नहीं, एकदम नॉर्मल, क्योंकि अगर डायरेक्ट generic कर दूंगा तो मे बी मुझे लगता था काफ़ी लोगों को नहीं समझ में आएगा। तो पहले सिंपल generic करेंगे, सॉरी सिंपल post करेंगे, फिर हम उसको generic करेंगे उसको, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास एक dummy json है, बहुत सारी यहाँ पे इन लोगों ने चीज़ें दी, जैसे आपको सारे प्रोडक्ट गेट करने तो कर सकते हो। अब मेरे को करना है ऐड प्रोडक्ट। ऐड प्रोडक्ट इसलिए करना है क्योंकि प्रोडक्ट ऐड करना, सर्वर पे प्रोडक्ट को डालना, उसका मतलब कि post होगा कि सर्वर में कोई चीज़ को आपको डालना है, ठीक है, कि सर्वर में आपको कोई डेटा डालना है, पैरामीटर। Post में बेसिकली तुम्हारी यूआरएल होगी, method होगी, हेडर होगी और body होगी। Body का मतलब कि जो तुम वहाँ पे डालने वाले हो वो। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे टाइटल कर रहे हो वो कि BMW पेंसिल करके टाइटल डाल रहे हैं body में, और जब आउटपुट आप देखोगे तो आपको एक आईडी मिलती है और आपको एक वो जो भी जो टाइटल आपने डाला होगा वो आपको रिस्पॉन्स में मिल जाता है, ठीक है। क्योंकि ये फेक है, डमी है, तो रियली में तो वो ऐड नहीं कर रहा है, बट यही वे से आपको करना है। तो अगर api आपकी वर्किंग होगी तो वो ऐड हो जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमने ये सारी जो चीज़ें की थी तो उसका जो कोड है वो गिटहब पे अवेलेबल है, और आज का जो वीडियो मैं बना रहा हूँ उसका भी मैं यहाँ पे पुश कर दूँगा, ठीक है। तो इसका कोई दिक्कत नहीं होगी, तो आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हो। आ, मुझे एक बात ये बतानी थी कि आ, अपने चैनल में काफ़ी लोग हैं जो जूनियर है, कोई फ्रेशर है, कोई एक्सपीरियंस भी है, मिड एक्सपीरियंस वाले भी है। तो यही है कि अगर आप वीडियो को देख रहे हो और आपको कोई सजेशन लग रहा है या कोई चीज़ आपने कुछ नहीं की हो और आपको ऐसा लगता है कि ये कम्युनिटी में मैं देता हूँ जिससे सबको हेल्प हो, तो आप मेरे को बिंदास कांटेक्ट करो, ठीक है। कमेंट में भी कर सकते हो और codewithyogesh at the rate Gmail dot com पर भी आप अपना ईमेल डाल सकते हो।
ये सीरीज़ में मुझे काफ़ी लोगों ने हेल्प की है, तो सबके सजेशन थे, तो वो पहले सजेशन के बारे में बात करते हैं। तो जैसे आपको पता हो कि एक बंदे ने मेरे को बोला था कि फ्लोट की जगह पे आप डबल यूज़ करो, और वो जेन्युइन था तो मैंने वो मैंने किया था। और दूसरा यह था कि api मैनेजर में मैंने यू आई किट इंपोर्ट किया था, तो वो, वो भी एक सजेशन था कि यहाँ पे यू आई किट की ज़रूरत नहीं, तो यार ऑब्वियसली यहाँ पे यू आई किट की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यू आई एलिमेंट की कोई बात ही नहीं हो रही है, तो यहाँ पे फाउंडेशन आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैंने गलती से यू आई किट डाल दिया था, आप इसको बिल्ड करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फाउंडेशन और यू आई किट में डिफरेंस क्या होता है कि यू आई किट मतलब U I table view, U I text field, वो सारी चीज़ें, और फाउंडेशन मतलब स्ट्रिंग, इंटीजर, एरे, ऐसा सब उसमें आता है, ठीक है। तो यहाँ पे तो कोई यू आई का तो कुछ है नहीं कि यू आई व्यू कंट्रोल ऐसा कुछ तो सब सब क्लास है, ऐसा कुछ हम नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे ज़रूरत उसकी है नहीं। तो ये एक सजेशन था। तो ऐसे अगर आपको छोटे छोटी छोटी चीज़ें भी आपको कुछ भी लग रही है तो मेरे को बिंदास बोलना, जैसे वीडियो बनाऊंगा मैं उसको रिफैक्टर कर दूंगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे कंट्रोल के अंदर मैं एक न्यू फाइल बना रहा हूँ, वो होगी कोकोआ, और मैं इसका नाम देता हूँ ऐड प्रोडक्ट व्यू कंट्रोलर, क्योंकि सिंपल बनाना है, फिर generic करेंगे। पहले नॉर्मल तुमको सिखाता हूँ कि कैसे post वर्क करता है, ठीक है, तो तुम लोगों को कंफ्यूजिंग ना हो, ठीक है, सही है। तो अभी यहाँ पे एक फंक्शन बनाते हैं कि ऐड प्रोडक्ट, और did load में ऐड प्रोडक्ट को कॉल कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो तुम्हारे पास यूआरएल होगी, जो मेरे पास ये यूआरएल है प्रोडक्ट की, तो ये मेरी प्रोडक्ट यूआरएल होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि भाई guardlet URL is equals to URL. तो जो भी यूआरएल है तुम्हारी उसको स्ट्रिंग में से तुमको यूआरएल में पहले तो कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अगर सोचो कोई भी प्रॉब्लम हुआ यूआरएल में तो यहीं से रिटर्न हो जाएगा, नीचे नहीं जाएगा वो, ठीक है। अगर आप api मैनेजर में जाओगे ना तो हम लोग है ना URL session share data task direct हम यूआरएल को पास कर देते थे। तो जैसे कि तुमको पता है कि विथ के अंदर दो चीज़ें आती है, एक होता है कि आप यूआरएल डाल दो डायरेक्ट, और एक होता है कि आप Request बनाओ, बरोबर। तो यहाँ पे क्या है कि यूआरएल अगर डायरेक्ट डाल रहे हो उसका मतलब है कि वो गेट है, आप डायरेक्ट ही डाल रहे हो, दैट मीन्स वो गेट api है। बट अगर सोचो कि post है या डिलीट है या अपडेट है ऐसा कुछ है, तो तुम्हें Request यूज़ करना पड़ेगा और उसमें तुमको बताना पड़ेगा कि भाई ये post है, इसलिए ऐसा बताना पड़ेगा आपको। तो यही चीज़ बोलना चाह रहा हूँ कि अगर गेट api है तो Request यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, अगर post है, अगर गेट नहीं है, दूसरी कुछ कोई भी है, तो आपको यूआरएल Request यूज़ करना है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखना। तो मुझे Request बनानी पड़ेगी, तो बेसिकली मैं यहाँ पे ऐसे इस तरीके से Request बनाऊँगा कि यू आर एल Request, उसके अंदर मैं यू आर एल डाल दूँगा। जैसे कि मैंने तुमको बोला post जब करते हो तब तुमको method होगी तुम्हारी, H T T P method जो होगा post, तुम्हें बताना पड़ेगा कि भाई ये मेरा post होगा, ठीक है, कैपिटल में उसको लिखना। उसके बाद दूसरी चीज़ है तुम्हारी body और हेडर, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारी एक हेडर है और तुम्हारी body है। body की बात करते हैं तो body के अंदर तुमको पास करना है टाइटल, सिर्फ टाइटल, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाता हूँ, ऊपर ही बनाता हूँ जिससे तुम लोगों को कन्फ्यूजिंग ना हो, ऐड प्रोडक्ट करके, और यहाँ पे मैं लूँगा टाइटल जो होगा स्ट्रिंग, क्योंकि मुझे टाइटल ही पास करना है। तो यहाँ पे मैं body बनाता हूँ, जिसको तुम पैरामीटर भी बोल सकते हो कि parameters is equals to add product. Title में हम देते हैं बी एम डब्ल्यू कार, बरोबर। अभी यहाँ पे थोड़ा सा आप सोचना, देखना क्या हो रहा है इसमें। तुम्हें जो है वो body डालनी है, ये जो बी एम डब्ल्यू जो टाइटल तुम डाल रहे हो वो body है, तो Request में तुमको एच टी टी पी body मिलेगी, एच टी टी पी body मिलेगी। अभी तुम body का टाइप देखोगे ना तो वो डेटा फॉर्म में है, बरोबर। और जो तुम्हारा पैरामीटर है जो तुम डालना चाहते हो, जो टाइटल है बी एम डब्ल्यू वाली, वो है मॉडल। तो ऑब्वियसली तुमको मॉडल को जो है तुमको कन्वर्ट करना पड़ेगा डेटा में, तो मॉडल टू डेटा में कन्वर्ट करना है। उसको कन्वर्ट करने के लिए तुम यूज़ कर सकते हो जेसन इंकोडर, मतलब encodable ऐसा आता है वो कि जेसन इंकोडर डॉट इनकोड, और यहाँ पे जो तुम पैरामीटर पास कर दो तुम्हारा जो भी है वो, तो मैं एक मस्त एक एरर देगा तुमको कि encodable जो है तुमको कंफर्म करना पड़ेगा तो ही वो कर पाएगा डेटा में कन्वर्ट। तो मैं यहाँ पे लिखना है encodable इस तरीके से, सही है, ठीक है। तो इसके हेल्प के थ्रू जो है तुम कन्वर्ट कर सकते हो encodable के थ्रू, जेसन इंकोडर प्लस encodable के थ्रू तुम तुम्हारा मॉडल को डेटा में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ याद रखना। तो इंकोडर का यूज़ होता है मॉडल टू डेटा में कन्वर्ट करने के लिए, और डिकोडर आता है जो हमने यूज़ किया था api मैनेजर में। तो डिकोडर का यूज़ होता है कि जो डेटा होगा उसको मॉडल में कन्वर्ट करेगा, उसका उल्टा करेगा। मैं वो भी बताता हूँ, तुमको ज़्यादा समझ में आएगा, बट इस अभी के लिए इतना याद रखना, encodable प्रोटोकॉल और जेसन इंकोडर का यूज़ करके तुम मॉडल को जो है वो डेटा में कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि ये है H T T P body data में है और तुमको इनकोड जो है तुमको वो डेटा रिटर्न करेगा। ये थ्रो करता है ना, इसलिए मैंने ऑप्शनल ट्राई कर दिया, डू कैच में हैंडल नहीं किया, ठीक है। अभी तुमको यहाँ पे ली, अ, अ, करना है कि Request डॉट यहाँ पे आता है सेट वैल्यू, तुम्हारी वैल्यू क्या है, तुम्हारी फील्ड क्या है, इस तरीके से। ये एक चीज़ है, बट मैं चाहता हूँ कि आप ये यूज़ करो ऑल H T T P headers करके। ये जो है एक डिक्शनरी है, तो उसके अंदर आप असाइन कर दो इस तरीके से कंटेंट टाइप एप्लीकेशन जेसन, ये ये सारी api में ये वाली होती है, ठीक है। तो अभी तुमको ये क्वेश्चन होगा कि ये मेरे को कैसे पता चला कि कंटेंट टाइप मेरे को करना है, तो वो तुमको देंगे जो भी api वाले होंगे ना वो, जैसे यहाँ पे देख देख सकते हो हेडर उसने दिया है कंटेंट टाइप एप्लीकेशन जेसन, तो वो तुमको जो भी हेडर दे यहाँ पे कॉमा कर करके नीचे लिखते जाना, ठीक है। तो ये हेडर है। तो तीन चीज़ें जब post करते हैं हम लोग, एक तुम्हारी method, तुम्हारी body और तुम्हारी headers, बरोबर। अभी हो गया, ऑलमोस्ट डन है। तुम्हें यूज़ करना है तुम्हारे U R L session dot share dot data task, और इसके अंदर यहाँ पे Request है, तुम्हारी Request डाल दो। कंप्लीशन में तुम्हें मिल रहा है डेटा रिस्पॉन्स एरर, सीधा डायरेक्टली देख लेता हूँ कि भाई डेटा हो तो नीचे जाओ, बाकी सारी चीज़ अपने हैंडल करते हैं बाद में। और यहाँ पे आएगा कि मेरा डू, ठीक है, एंड कैच। कैच में मैं एरर प्रिंट कर देता हूँ, अगर कोई भी एरर आए तो वो प्रिंट कर देता हूँ। मेक श्योर करना रेज्यूमे लिखना मत भूलना। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि यार पहले दो वीडियो ना दिखाओ तो प्लीज़ देख लेना, वरना तीसरे में कोई मतलब नहीं है, समझ में नहीं आएगा। टाइम लेके देखना है, अच्छे से देखना धीरे धीरे करके, इसलिए मैं थोड़ा टाइम बाद वीक वीक का गैप लेके वीडियो डाल रहा हूँ। दो देख लेना पीछे के, बहुत मज़ा आएगा फिर देखने में। और यहाँ पे आएगा मेरा प्रोडक्ट रिस्पॉन्स, प्रोडक्ट रिस्पॉन्स, ठीक है। अभी तुमको ज़्यादा समझ में आए इसलिए मैं थोड़ा सा एफर्ट लगा रहा हूँ, थोड़ा ज़्यादा कोड कर रहा हूँ। अभी तुम्हारा रिस्पॉन्स क्या होगा, तो तुम्हारा रिस्पॉन्स में आईडी और टाइटल दो चीज़ें, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऊपर एक और स्ट्रक्चर बनाता हूँ। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ कि प्रोडक्ट रिस्पॉन्स, और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ आईडी जो होगा इंटीजर था, हाँ इंटीजर, एंड जो टाइटल है वो है स्ट्रिंग, ठीक है। और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा jsondecoder, डिकोड, तो तुम्हारा टाइप है प्रोडक्ट रिस्पॉन्स डॉट सेल्फ, और जो तुम्हारा डेटा है उसको तुम डाल दो। तो बेसिकली गाइस तुम्हारा डेटा टू मॉडल में कन्वर्ट हो रहा है, ये किसके थ्रू कर पा रहे हो तुम, jsondecoder के थ्रू, और यूज़ कर रहे हो उसके साथ साथ decodable को, बरोबर। तो एकदम सिंपल है, ठीक है। इंकोडर का यूज़ होता है कि तुम्हारा जो मॉडल है उसको डेटा में कन्वर्ट करने के लिए, और यहाँ पे अभी तुमको डेटा मिल रहा है और उसको जो है तुम मॉडल में कन्वर्ट कर रहे हो, क्योंकि ये एक सिंपल है, यहाँ पे कुछ एरे बेरे नहीं, डिक्शनरी है, तो मतलब एक मॉडल है तुम्हारा, इसलिए हमने यहाँ पे ऐसा लिखा कि प्रोडक्ट रिस्पॉन्स डॉट सेल्फ। अगर सोचो कि ये पूरा एरे आता तो हम यहाँ पे एरे कर देते उसको, ठीक है। ये सब मैंने बताया प्रीवियस वीडियोज़ में, बट फिर भी ऐसे ही बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो है तुमको decodable कंफर्म करना पड़ेगा, ठीक है, तो ही वो डिकोड कर पाएगा, और अगर आप encodable कंफर्म करोगे तो ही वो इंकोड कर पाएगा, बरोबर।
और यहाँ पे आप सिंपल अभी आप जो है तुम्हारा प्रोडक्ट रिस्पॉन्स को तुम यहाँ पे प्रिंट कर दो। ऑल सेट है गाइस, ठीक है। तो हम देखते हैं क्या चल रहा है इसमें। प्रोडक्ट तुमने पैरामीटर बनाया जिसमें तुमने टाइटल तुम पास कर रहे हो कि सर्वर में ये टाइटल जाए, method दी, जो तुम्हारा पैरामीटर है मॉडल को डेटा में कन्वर्ट किया तुमने एनकोडर के हेल्प से, तुमने तुम्हारी हेडर डाल दिया। उसके बाद Request आया तो जिसमें तुमको डेटा मिल रहा है, डेटा को जो तुम मॉडल में कन्वर्ट कर रहे हो रिस्पॉन्स मॉडल में, उसके लिए तुमने डिकोडर का यूज़ किया, ठीक है। तो आई होप कि यहाँ पे जेसन इनकोडर और जेसन डिकोडर, encodable और decodable का डिफरेंस तुम्हें समझ में आए, ठीक है। और भी काफ़ी कुछ है इसमें, मैं तुमको धीरे धीरे बताता हूँ। अभी तुम क्या करो, अभी तुम डायरेक्टली चले जाओ मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में। स्टोरी बोर्ड के अंदर हमारी प्रोडक्ट की लिस्ट होगी। तो यहाँ पे मैं एक यू आई व्यू कंट्रोल ले लेता हूँ, क्योंकि मेरे को सिर्फ अभी के लिए तुमको यही सिखाना है, हम वो भी मैं आज के वीडियो में ही करूँगा। तो पहले सिंपल समझ लो जिससे तुमको प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं ऐड प्रोडक्ट और इसको इनिशियल दे देता हूँ, ठीक है। इसको रन करो तो तुमको आईडी और जो टाइटल तुमने डाला है वो तुमको मिलना चाहिए, ठीक है। सो लेट्स सी आ रहा है कि नहीं आ रहा है वो, क्योंकि did load call होगा तो ये कॉल हो जाएगा। देखो तुम्हारा आईडी और तुम्हारा टाइटल दोनों तुमको मिल रहा है, ठीक है। सो ये चीज़ें हमको चाहिए थी। तो ये कैसे मस्त काम कर रहा है यार, कितना सिंपल है, ठीक है। तुमको सिर्फ तुम्हारा पैरामीटर है, post, body डालो, हेडर, और जो भी रिस्पॉन्स आएगा डेटा में उसको तुमने प्रोडक्ट रिस्पॉन्स में कन्वर्ट कर दिया। सिंपल एंड सॉबर। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो तुमको आईडी जो है तुम्हें वन ज़ीरो वन की आईडी मिल रही है और बीएमडब्ल्यू कार जो तुम पास कर रहे हो वो मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर ऐसा सोचो कि मैं यहाँ पे ऐसा मैं योगेश लिख देता हूँ और मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है, तो तुमको यहाँ पे I D one zero one और Yogesh Patel मिल जाता। तो हमारा बिल्कुल बरोबर चल रहा है जैसा ये बोल रहा है कि आईडी आएगी और जो टाइटल होगा वो आएगा। सो आई होप गाइस कि आप समझ पा रहे हो इसको, ठीक है। ओके, तो अभी इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि मेरा ये ऐड प्रोडक्ट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ पैरामीटर डालने के लिए, और दूसरा है मेरा प्रोडक्ट रिस्पॉन्स जो है कि जो डेटा जो आ रहा है उसको कन्वर्ट करने के लिए मॉडल में रिस्पॉन्स को। तो बेसिकली यहाँ पे देखोगे तो सिर्फ एक ही चीज़ है कि भाई आईडी जो है वो ऐड हो रहा है, बाकी कुछ नहीं है दोनों में, ठीक है। तो क्या हम इस दोनों स्ट्रक्चर को दो के जगह पे एक करके यूज़ कर सकते हैं? आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। तो हमको यही करना है। तो मैं इसको कमेंट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि भाई आईडी जो होगा इंटीजर, बरोबर। तो तुमको यहाँ पे एरर देगा कि भाई मेरे को आईडी भी आप यूज़ करो। अभी आईडी तो मेरे को पास करनी नहीं है, उसने बोला है कि सिर्फ टाइटल ही पास करना है, तुमको आईडी वाईडी तो पास नहीं करनी है, तो फिर वो नहीं चलेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे तुम इसको इक्वल टू करके नील दे दो और ऑप्शनल बना दो इंटीजर को, ठीक है। ऐसा करोगे तो तुम आईडी नहीं लिखोगे तो चलेगा, बरोबर। तो तुमको जो है वो टाइटल देना चाहिए, क्योंकि डिफ़ॉल्ट वैल्यू ही तुमने दे दी है कि भाई नील है। अगर तुमको नील की जगह पे कोई दूसरी देनी है तो तुम दे सकते हो, बाकी नहीं दोगे तो चलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से तुम कर सकते हो इसको।
तो अभी यहाँ पे प्रोडक्ट रिस्पॉन्स तो है नहीं, तो मैं यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट लिखता हूँ। तो बेसिकली गाइस ऐड प्रोडक्ट के अंदर दो चीज़, आईडी और टाइटल। मैं यहाँ पे टाइटल ही भेज रहा हूँ, चलो वो सही है। यहाँ पे तुम्हें आईडी और टाइटल मिल रहा है, बट तुमको क्या एरर दे रहा है कि भाई तुम्हारा decodable कंफर्म नहीं है, बरोबर। क्योंकि अगर तुम तुम्हारा मॉडल जो है, तो अगर उसको तुमको डेटा में कन्वर्ट करना है तो मेक श्योर तुम्हें encodable यूज़ करना पड़ेगा, जो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। बट जब तुम्हारा जो डेटा है उसको अगर मॉडल में कन्वर्ट करना है तो तुम्हें decodable कंफर्म करना पड़ेगा। जैसे मेरा होता था प्रोडक्ट रिस्पॉन्स जो था वो decodable कंफर्म करता था, तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, कॉमा करके यहाँ पे decodable लिख दूँ, जिससे यहाँ पे एरर चली जाएगी, दोनों होने लगा एक ही स्ट्रक्चर से। अभी आप रन करो तो मैं आईडी और Yogesh Patel मिलना चाहिए, ठीक है। तो आने दो उसको, डन। तो जब भी तुम्हें ऐसे, ओके आईडी क्यों नहीं लाया, ओके मे बी इसको वेट, आईडी 101 आना चाहिए ना यार, हाँ 101, ठीक है। ओके उसको लेट लिखा था इसलिए, जब तुम इस तरीके से करोगे तुम्हें उसको म्यूटेबल बनाना पड़ेगा, तो ही उसमें चेंज कर पाएगा वो, वरना वो चेंज नहीं होगा, नील ही रहेगा, ठीक है। ओके देखो अभी तुम अगर देख सकते हो तो ऐड प्रोडक्ट इंकोड भी कर रहा है और ऐड प्रोडक्ट डिकोड भी कर रहा है, मतलब एक ही मॉडल है जो पैरामीटर पास कर रहा है और उसी मॉडल से हमको सारे पैरामीटर हमको मिल रहे हैं, मतलब हमारा रिस्पॉन्स मिल रहा है। जिसकी ज़रूरत नहीं हो उसको आप ऑप्शनल बना दो, नील कर दो, ठीक है, जिससे तुमको पास ना करना पड़े। तो इस तरीके से तुम उसको हैंडल कर सकते हो, ठीक है। तो अभी बेसिकली यहाँ पे एक एक ही स्ट्रक्चर से मेरा पैरामीटर मैं पास भी कर रहा हूँ और मैं रिस्पॉन्स भी ले रहा हूँ। बेसिकली मैं थोड़ा टाइम इसलिए ले रहा हूँ कि मैं मेक श्योर करना चाहता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझो, ठीक है। अभी देखो यार, अभी दो चीज़ बताता हूँ, encodable, decodable. अभी तुमने codable भी सुना होगा कि भाई पूछते हैं कई बार इंटरव्यू में कि भाई encodable, decodable और codable का डिफरेंस क्या है। encodable तो तुमको पता है कि जो भी तुम्हारा मॉडल है उसको डेटा में कन्वर्ट करने के लिए, decodable का मतलब होता है कि डेटा को मॉडल में कन्वर्ट करने के लिए। codable क्या है? तो यहाँ पे encodable और decodable दो चीज़ यूज़ करने से अच्छा तुम डायरेक्ट codable लिख सकते हो, ठीक है। और तुम इसको रन करो, तुम्हारा चलेगा, तुमको कोई एरर नहीं देगा कि आप इंकोड करो या डिकोड करो, तुमको प्रॉपर चल रहा है। तो बेसिकली इनको codable है क्या? तो codable है decodable और encodable का टाइप अलाइज, बाकी कुछ नहीं है। तो बेसिकली अगर ऐसा कोई सिनारियो है कि जिसके अंदर तुम तुम्हारा एक ही स्ट्रक्चर जो है वो एनकोड भी कर रहा है और डिकोड भी कर रहा है, तो उसमें तुम codable यूज़ कर सकते हो, कॉमा करके लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट codable लिख दोगे तो वो दोनों प्रोटोकॉल को कंफर्म कर लेगा, यही है वो, ठीक है। तो बेसिकली मेरा ये स्ट्रक्चर ऐसा ही है, जो जो इंकोड भी कर रहा है वो डिकोड भी कर रहा है, तो ऑब्वियसली मैं उसको codable यूज़ करूँगा, तो जिससे दोनों चीज़ इस एक ही में हो जाए, ठीक है। तो ये गाइस चीज़ थी post जो आज हमको सीखनी थी। एंड uh, तो ये इसलिए बताया कि तुमको पता चले कि सिंपल post कैसे वर्क करता है। अभी अपने में डालना है उसको <laughs> जो अपने ने generic बना है उसमें। तो अभी आपको मेरे साथ रहना है, ठीक है। पानी पानी पी लो अच्छे से, फ्रेश होके मस्त बैठो, क्योंकि अभी जो है वो जंग शुरू होने वाली है, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले अपने जाते हैं एंड पॉइंट टाइप। तो जिसके अंदर हमने एच टी टी पी में दो method बनाई थी, गेट एंड post, और यहाँ पे method है। अभी यहाँ पे मेरे लिए होगा कि तुम्हारी body और तुम्हारी हेडर दो चीज़ होगी, क्योंकि उसमें तो गेट ही एक ही होता था, बट यहाँ पे तो अभी दो है कि यहाँ पे तुमको तुम्हारी method भी method तो हमारे पास है, body और हेडर, ये दो चीज़ तो हमने नहीं की है, ठीक है, हमने सिर्फ method की है। सो वो हमें करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ कि भाई body जो होगा encodable, ठीक है, वो encodable ही होगा, ऑप्शनल होगा, क्योंकि हर बार body नहीं होगी, गेट में body नहीं होगी, post में ही body होगी, बरोबर। और तुम्हारी हेडर जो होगा तुम्हारा डिक्शनरी, वो भी ऑप्शनल होगा, कई बार नहीं भी होगा, कई बार होगा, ठीक है। body encodable क्यों बनाया भाई? क्योंकि ये encodable होता था हमारा, जो भी मॉडल तुम डालोगे वो encodable ही होगा ना, इसलिए बनाया मैंने, ठीक है, इसीलिए अलग से पहले बनाया। तो यहाँ पे मैं नीचे जाता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि body, तो body मुझे मिल रही है, तो मैं यहाँ पे स्विच केस यूज़ करूँगा पहले तो। एस डब्ल्यू, ये क्या हो रहा है? हाँ, तो यहाँ पे दो चीज़ें हमारे पास, एक प्रोडक्ट है, सिर्फ प्रोडक्ट की बात हो रही थी यहाँ पे, क्योंकि हमारा जो एंड पॉइंट आइटम है वो प्रोडक्ट है, बट जो मॉडल होता है तो बेसिकली यहाँ पे अभी होगा कि ऐड प्रोडक्ट, क्योंकि अभी मुझे प्रोडक्ट भी ऐड करना है, ठीक है। अभी तक तो सिर्फ प्रोडक्ट गेट कर रहे थे, अभी ऐड करने की बारी आ गई। तो प्रोडक्ट ऐड करने के टाइम पे जो है मुझे रिक्वेस्ट मुझे जो चाहिए होगा, तो इसके अंदर जो है हम क्या भेजोगे, तुम भेजोगे तुम्हारा ऐड प्रोडक्ट, जो तुम्हारा प्रोडक्ट है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे इस तरीके से मैं लिखता हूँ प्रोडक्ट। तो बेसिकली ये क्या हो रहा है मैं तुमको बताता हूँ कि ये एक्चुअली क्या इसमें चल रहा है। तो बेसिकली ये है कि जब भी तुम प्रोडक्ट ऐड करते हो उस टाइम पे तुम्हें कुछ प्रोडक्ट तो भेजना पड़ेगा कि कौन सी प्रोडक्ट भेजनी है। जैसे यहाँ पे तुम टाइटल में कुछ भी लिखते थे कि भाई ये प्रोडक्ट मुझे भेजनी है, तो वो तो तुमको करना पड़ेगा ना, तो उसीलिए वो एक पैरामीटर यूज़ किया है। और मुझे पता है कि वो तो मेरा प्रोडक्ट ही है, ये स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट के टाइम पे मैंने लिख रहा हूँ कि भाई कौन सी प्रोडक्ट तुमको जो है वो भेजनी है, ठीक है। तो यहाँ पे सब जगह पे मुझे एरर आएगी, यहाँ पे फिक्स करूँगा तो मुझे केस दूसरा बोलेगा वो ऐड करने के लिए, ठीक है। जहाँ जहाँ भी स्विच केस यूज़ किया सब जगह पे मुझे जो है वो केस ऐड करने के लिए वो मुझे बोलेगा, बरोबर। तो method जो है, तो method क्या होगी, पर उस टाइम पे मुझे इसकी ज़रूरत है नहीं, तो मैं पूरा निकाल देता हूँ। आप पूरा निकाल देना ज़रूरत ना हो तो। और यहाँ पे रिटर्न कर रहा हूँ कि जब प्रोडक्ट ऐड होगा तब मुझे तो मेरी method post होगी, बरोबर। और यहाँ पे जो है तुम्हारा पाथ, पाथ की अभी मुझे बात करता हूँ मैं, तो मेरी जो यूआरएल है गाइस वो यूआरएल ये है, इसको कॉपी करो, यहाँ पे जाओ एंड बेस यूआरएल में बदलेगा, चेंज होगा, तो स्विच केस सेल्फ, ठीक है। तो यहाँ पे रिटर्न होगा मेरी ये वाली यूआरएल और ये वाली जो होगी वो प्रोडक्ट में रिटर्न हो रही थी, वो प्रोडक्ट में ही होगा। और ये तुम्हारी इतनी जो होती है वो बेस यूआरएल होती है, तो ये जो है मेरा पाथ हो गया इतना, तो इसको यहाँ पे कॉपी करो और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, ठीक है। तो डॉट कॉम स्लैश प्रोडक्ट और dummy json dot com slash करके आएगा प्रोडक्ट डॉट ऐड, इसकी ज़रूरत है नहीं हमको यहाँ पे, इसको निकाल दो, ठीक है। इस तरीके से काम करेगा। यहाँ पे मेरे को इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसको निकाल दो, ठीक है, क्योंकि मुझे कोई प्रोडक्ट की यहाँ पे ज़रूरत है नहीं। और यहाँ पे वो यूआरएल बनाता है जिसमें बेस यूआरएल पाथ का मिक्स होगा, तो मतलब बेस यूआरएल और पाथ जो मैंने बताया था। और यहाँ पे जो है तुमको फिक्स करना है, और यहाँ पे body नहीं होगी जब प्रोडक्ट होगी तब, और यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा जो प्रोडक्ट आ रहा है वो, ये तुम्हारा प्रोडक्ट होगा, ठीक है। तो बेसिकली जो तुम प्रोडक्ट यहाँ पे भेज रहे हो वो प्रोडक्ट मुझे यहाँ पे मिलेगा, बरोबर, क्योंकि पहले केस के अंदर तो कुछ है नहीं, तो कुछ नहीं है, तो दूसरे में प्रोडक्ट मिलेगा। तो प्रोडक्ट जो है, जो भी प्रोडक्ट आएगा वो मैं उसको रिटर्न कर दूंगा body में, फिर उसको डिकोड बिकोड अपने वहाँ पे इंकोड वहाँ पे करेंगे। और दूसरा एक था अपना हेडर, ठीक है। तो हेडर के अंदर स्विच केस में जब तुम सेल्फ यूज़ करोगे तो प्रोडक्ट जो है मेरी गेट api में तो हेडर की मुझे कोई ज़रूरत है नहीं, तो मैं इसको नील कर देता हूँ और यहाँ पे मैं रिटर्न करता हूँ। ओके, अभी हेडर के लिए क्या कर सकते हो तुम, है ना, तुम्हारा एक सैम्पल हेडर बना सकते हो, जो मतलब उसको बोलते हैं कॉमन हेडर बना सकते हो, जो ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं। तो api मैनेजर के अंदर ये जो सारा कोड है ना, मैं सब निकाल देता हूँ, ठीक है, जिससे हमें मालूम पड़े कि कितने में हमारा हो रहा है अभी। चलो रखता हूँ, मे भी तुमको काम आए। तो यहाँ पे मैं api मैनेजर जो हमारा रिक्वेस्ट हो रहा था उसी के अंदर मैं यहाँ पे एक स्टेटिक हेडर बना देता हूँ, headers करके, या आप ऐसा भी लिख सकते हो कि कॉमन headers, बरोबर। और ये होगा तुम्हारा स्ट्रिंग स्ट्रिंग, और ये गेट ओनली प्रॉपर्टी होगा क्योंकि उसमें आप असाइड ऐड नहीं कर सकते। मैं यहाँ पे रिटर्न लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे जो है तुम्हारा कॉमन में अभी मेरा कंटेंट टाइप जो है वो दोनों में कॉमन है, तो वो मैं यहाँ पे यूज़ कर देता हूँ सेट, बरोबर। एक कॉमन हेडर जो है मैं दोनों में सेम है, दोनों में कंटेंट टाइप ही जा, जा रही है। तो एंड पॉइंट के अंदर जो मेरी हेडर है वो दोनों के लिए सेम है, तो मैं यहाँ पे सिंपल लिख दूंगा रिटर्न करके कि भाई api मैनेजर डॉट करके कॉमन हेडर, क्योंकि वो मैंने स्टेटिक यूज़ किया है तो डायरेक्टली डॉट करके यूज़ कर सकते हो, मैं ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है क्लास का, डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो उसको। और आप रिटर्न नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, जैसे मैंने तुमको बोला था एक ही लाइन है और वही रिटर्न हो रही है तो रिटर्न केवल लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो चलेगा। और कॉमन हेडर जो है वो स्ट्रिंग डिक्शनरी है, ये भी डिक्शनरी ही है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो मेरी हेडर बन गई, अब मेरा body बन गया, जो भी प्रोडक्ट आएगी वो डायरेक्ट body में रिटर्न हो जाएगा। इस तरीके से हो रहा है गाइज, अच्छे से ध्यान देना। आई मुझे पता है ये हार्ड है, I know कि ये हार्ड है, बट आप ट्राई करो, समझने का ट्राई करना है इसको, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे दो चीज़ ऐड हो रही है, एक body और हेडर, क्योंकि जो प्रोटोकॉल होगा, जो भी मॉडल पास करेगा वो encodable होगा, इसलिए मैंने encodable टाइप रखा। आप डेटा रख सकते हो बट वो नहीं रखना, encodable ही रखना। और मैंने यहाँ पे हेडर के लिए डिक्शनरी यूज़ की है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद अभी आप इसको कैसे यूज़ करोगे वो थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। तो तुम्हारा जो api मैनेजर है वो पूरा चेंज होगा, क्योंकि तुमको पता है कि अभी ये एक, एक ही मतलब इसमें ही करना है। तो अभी तुमको पता है कि ये चीज़ ही सारी चीज़ जो है वो करेगा, गेट और post दोनों कर रहा है। और जैसे कि तुमको पता है कि तुमने देखा होगा कि post करने के लिए रिक्वेस्ट का पूरा यूज़ करना पड़ा था मेरे को, तो यहाँ पे तुमको वो चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे तो डायरेक्ट यूआरएल पास हो रहा है। तो यहाँ पे अभी क्या करेंगे कि हमें रिक्वेस्ट बनानी पड़ेगी। तो variable request, request is equals to U R L request, तुम्हारी यू आर एल पास कर दो। रिक्वेस्ट की method होगी, ठीक है, वो होगा, यहाँ से पास करेंगे आप ये टाइप जो आ रहा है वो, तो यहाँ पे लिखूंगा टाइप डॉट तुम्हारी method dot raw value. Raw value मतलब कि जो method होगा ना, तो method जो एच टी टी पी method है ना, ये गेट post, तो इस इक्वल टू रो वैल्यू, तो ये वाली वैल्यू लेगा। तो अगर post पास करूंगा तो post कैपिटल ले लेगा, गेट पास करूंगा तो कैपिटल गेट ले लेगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे post लिखते थे ना, स्टेटिक लिखते थे, अभी वो डायनेमिक होगा, बरोबर। उसके बाद हमारी body थी, तो body में क्या करते थे हम, कन्वर्ट करते थे उसको, इंकोड करते थे। सेम चीज़ करनी है यार। यहाँ पे क्या होगा कि request dot H T T P body is equals to try JSON encoder dot encode और टाइप, और टाइप में है ना, क्योंकि वो ऑप्शनल होगा, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि body is equals to, sorry if let body is equals to type dot body. तो ये तुम्हारी जो body होगी वो होगी encodable टाइप की, ठीक है, तो वो सही है, वही होनी चाहिए। और यहाँ पे डालता हूँ और यहाँ पे आएगी मेरी, ओके एक्चुअली ये body, ओके ठीक है, चलो body, body डाल देता हूँ ऐसा, ठीक है। इसको एक्चुअली नाम पैरामीटर देना चाहिए, पैरामीटर्स, तो यहाँ पे पैरामीटर डाल दो, क्योंकि encodable है ना, तो वो encodable ही तुमको वैल्यू डालनी है, ठीक है। और तुम्हारी body का टाइप भी encodable ही है, इसलिए encodable रखा है मैंने। गार्डलेट इसलिए यूज़ नहीं कर रहा हूँ, अगर गेट में कहीं गेट में body नहीं होगी तो वो फिर रिटर्न हो जाएगा, अगर गार्डलेट यूज़ करूँ तो नीचे नहीं जाएगा, इसलिए नहीं यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और जो तुम्हारा रिक्वेस्ट डॉट तुम्हारा जो all header field is equals to जो तुम्हारा टाइप है उसकी हेडर यूज़ कर रहा हूँ, मतलब ये हेडर, ठीक है, जो हमने यहाँ पे यूज़ किया, तो वो हेडर क्या होगी, ये हेडर होगी, ये वाली, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ पहले का वीडियो देखना तो ज़्यादा समझ में आएगा। और ये भी डिक्शनरी है, डिक्शनरी है, सो यहाँ पे सेट हो जाएगा। और ये रिक्वेस्ट जो है तुमको यहाँ पे पास कर देनी है, सेट हो गया, सब सेट हो गया, ठीक है। आप इसको बिल्ड कर दो, सब बरोबर चलेगा।
अभी तुमको ये चीज़ करनी है कि तुम्हारा जो ये था वो सिर्फ decodable कर रहा था, क्योंकि अभी तो हमको इंकोड भी करना है, सो आपको codable यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि codable जो है वो इंकोड डिकोड दोनों करेगा। तो अभी तुम्हारा जो रिक्वेस्ट होगा वो सिर्फ डिकोड नहीं कर रहा है, वो सिर्फ गेट नहीं कर रहा है, वो post भी कर रहा है। सो मेक श्योर करना कि आप उसको codable लिखो, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आपका जो ViewModel है तो वहाँ पे मैं एक फंक्शन बनाऊँगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक फंक्शन बनाता हूँ कि ऐड प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, यहाँ पे जो है तुम तुम्हारा पैरामीटर पास करोगे, वो पैरामीटर ऑब्वियसली तुम्हारा ऐड प्रोडक्ट होगा, ठीक है। सेट हो गया। अभी यहाँ पे यूज़ करूँगा A P I manager dot share dot request. Model का टाइप क्या है, तो मॉडल मतलब तुम्हारा जो रिस्पॉन्स आएगा वो क्या टाइप का होगा, तो वो होगा ऐड प्रोडक्ट डॉट सेल्फ, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या होता था, पूरा एरे होता था, तो ऐसे यहाँ पे पूरा सेल्फ हो रहा है, ठीक है। तुम्हारा जो टाइप है वो टाइप तुम्हारा होगा एंड पॉइंट आइटम्स डॉट तुम्हारा ऐड प्रोडक्ट, और जो पैरामीटर यहाँ पे आ रहा है वो पैरामीटर तुम यहाँ पे भेजोगे, बरोबर। इस तरीके से चलेगा। और ये कंप्लीशन के अंदर एंटर करके यहाँ पे तुम्हें रिजल्ट देना है, इस तरीके से होगा बेसिकली, ठीक है। तो तुम्हारा मॉडल टाइप मतलब तुम्हारा रिस्पॉन्स टाइप, ठीक है। और तुम यहाँ पे मैं ऐड प्रोडक्ट कर रहा हूँ, बेसिकली यहाँ पे मैं प्रोडक्ट कर रहा था, ठीक है। यहाँ पे हो रहा था प्रोडक्ट और यहाँ पे कर रहा हूँ मैं ऐड प्रोडक्ट। तो दो दो चीज़ थी हमारी, एक थी हमारी प्रोडक्ट और एक थी हमारी ऐड प्रोडक्ट, इसलिए तो यहाँ पे मुझे एरर दे रहा है कि प्रोटोकॉल जो है ये जो है वो उसको encodable करना पड़ेगा, ऐसा दे रहा है। तो ये इसके अंदर एरर दे रहा है वो, तो तुम्हें जो है तुमको यहाँ पे codable यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मेरा जो generic है वो codable है, इसलिए तो codable करोगे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बरोबर, ये चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे अभी अगर तुमको याद हो जो हमारा प्रोडक्ट का जो लिस्ट व्यू कंट्रोल था, मुझे पता है कि ये हार्ड हो रहा है, I know guys, focus करना क्योंकि यही है यार, यही हमें सीखना है और यही करना पड़ेगा जिससे हमारा कोडिंग लेवल जो होगा वो इम्प्रूव होगा और हम अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमें यही करना है भाइयों। सो प्लीज़ आप लोग इसको फोकस करके देखो, धीरे धीरे समझ। मेरे को स्टार्टिंग में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, ये क्या हो रहा है, क्यों ऐसे कर रहे हो, तो आई मैं अंडरस्टैंड करता हूँ, इसीलिए मैं मैक्स जितना हो रहा है मैक्सिमम ट्राई कर रहा हूँ कि तुमको ईजिली मैं एक्सप्लेन कर सकूँ, इसलिए मैंने अलग से पहले तुमको सिंपल बताया, फिर इसमें आया, ठीक है। मेरे साथ रहो, होगा, ठीक है, टेंशन मत लो। तो प्रोडक्ट के अंदर हम एक ऑब्जर्वेशन करते थे जिसमें loading, stop loading, data loaded, जब डेटा लोड हो जाता था तो हम टेबल रीलोड करते थे, एरर आती थी, इस तरीके से यहाँ पे केस हमने बना के रखा था। तो मैं यहाँ पे एक और केस ऐड करूँगा यहाँ पे इनम नीचे कि मेरा प्रोडक्ट ऐड हो गया, तो मुझे पता तो चला जाए ना कि मेरा प्रोडक्ट ऐड हो गया। तो यहाँ पे मैं केस बना रहा हूँ कि न्यू न्यू प्रोडक्ट एडेड, और इसके अंदर मुझे प्रोडक्ट मिलेगा, जो भी प्रोडक्ट ऐड हुआ होगा वो वो ऐड प्रोडक्ट होगा हमारा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जैसे ही मैं यहाँ पे स्विच केस लिखूँगा, स्विच रिस्पॉन्स सॉरी रिजल्ट, इसके अंदर मुझे दो केस मिलेंगे, एक सक्सेस का जिसके अंदर मुझे प्रोडक्ट मिलेगा, बरोबर, और दूसरा केस होगा एरर का। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा सेल्फ डॉट इवेंट हैंडलर, तो यहाँ पे मैं एरर को पास करूँगा और यहाँ पे सेल्फ डॉट इवेंट हैंडलर, और यहाँ पे जो है मैं जो भी प्रोडक्ट मेरा ऐड होगा वो प्रोडक्ट में मेरा जो है वो मैं पास कर दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली जो भी प्रोडक्ट जैसे ही मुझे रिस्पॉन्स मिलेगा वो आईडी और टाइटल वाला मैं उसको भेज दूंगा, और फेलियर में मैं एरर भेज दूंगा, और वो हमारा यहाँ पे हैंडल हो ही रहा है। तो यहाँ पे हमको एक केस हमको ऐड करने के लिए बोलेगा वो, तो यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट एडेड का मुझे मिल जाएगा। तो ये जो होगा मेरा प्रोडक्ट होगा, जो भी न्यू प्रोडक्ट होगा जो ऐड होगा। तो मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ न्यू प्रोडक्ट, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट मिल जाएगा, ठीक है। और सही है, बाकी तो मजबूत है। तो बेसिकली इवेंट हैंडलर यही करता था हमारे लिए कि आ, कोई भी api है तो लोडिंग बोर्डिंग सब कुछ एक ही में हो जाएगा, तुमको आ, हर बार करने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद से ही लोड हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। तुम चाहते हो तो यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो कि भाई लोडिंग हो गया, यहाँ पे आप लिख सकते हो स्टॉप लोडिंग, यहाँ पे डेटा लोड, वो सारी चीज़ तुमको करना है तो तुम कर सकते हो इसके अंदर यहाँ पे, ठीक है। जैसे इसमें कॉल किया है, पहले लोडिंग लिखा है, इस तरीके से कर सकते हो। मुझे लगता है इसकी ज़रूरत है नहीं, इतना हैवी नहीं होता post में, तो वो चलता है। तो यहाँ पे दो इवेंट हैंडलिंग कर रहा हूँ मैं कि अगर एरर आ रही तो एरर दे दो, या तो फिर प्रोडक्ट ऐड हो रहा है तो प्रोडक्ट ऐड वाला कॉल हो जाएगा। तो ये दो में से एक कॉल होगा, बरोबर, ऐसा होगा। अभी ऐड प्रोडक्ट मैंने यहाँ पे जो सारी चीज़ें की है कि मैंने ऐड प्रोडक्ट की सारी मैंने यहाँ पे मॉडल बॉडल आप पास करो वो सब चीज़ें की, तो वो मैंने कॉल नहीं किया अब तक, ठीक है। तो मैं जा रहा हूँ स्टोरी बोर्ड के अंदर। तो सबसे पहले तो पहले जो ये इनिशियल था पहले जैसा उसको इनिशियली रखो, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर एक प्लस बटन ले लेते हैं, तो बार बटन आइटम करके यहाँ पे ऊपर एक आप प्लस बटन ले लो और कस्टम में जाके ऐड करके मैं प्रोडक्ट व्यू कंट्रोल में जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक एक्शन बना दूंगा इसकी, जो क्या करेगा, ऐड प्रोडक्ट बटन टैप, बरोबर। और इसको जो यूआई बार बटन आइटम होगा, और ये बेसिकली क्या करेगा कि व्यू पहले तो वो बनाएगा कि भाई मेरा प्रोडक्ट क्या है। तो मेरा जो प्रोडक्ट है वो है, आ, मैं प्रोडक्ट ऐड करना चाहता हूँ आईफोन और ViewModel dot add product और उसके अंदर मैं प्रोडक्ट भेज दूंगा, बस हो गया, डन है, ठीक है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हो गया। तो जो भी प्रोडक्ट भेजोगे वो प्रोडक्ट यहाँ पे जाएगा और वो प्रोडक्ट जो है वो जो जो भी आप पैरामीटर भेज रहे हो वो पैरामीटर यहाँ पे जाएगा जो ऐड प्रोडक्ट के टाइम पे था। एंड पॉइंट के अंदर post वोस्ट सब कुछ खुद से हो जाएगा, क्योंकि तुमने ऐड प्रोडक्ट तुमने चूज़ किया है यहाँ पे, तो वो एंड पॉइंट में जाके वो क्या करेगा कि डायरेक्टली देख लेगा कि हाँ भाई ऐड प्रोडक्ट है, ये तो उसकी पाथ है, ये उसका बेस यूआरएल है, यूआरएल कॉमन है, ऐड प्रोडक्ट है, ओके इसका post है, ऐड प्रोडक्ट ठीक है, इसका body डायरेक्ट रिटर्न होगा, ओके हेडर कॉमन है, खुद से सब कुछ हो जाएगा। आप इसको रन करो, अपने देखते हैं कि अपना आउटपुट जैसा एक्सपेक्ट करे ऐसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो, यहाँ पे इसको देख सकते हैं कि हमारा जो हमने जो लोड किया था, हमारी जो प्रोडक्ट थे वो तो सब आ रहे हैं, मस्त आ रहे हैं, मजबूत। प्लस पे क्लिक करते हैं, देखो तुम्हारा प्रोडक्ट ऐड हो गया 101 एंड आईफोन, टाडा। तो ये कैसे हुआ तो थोड़ा सा बताता हूँ मैं। यहाँ पे एक डीबग रखते हैं और ऐड प्रोडक्ट में जाते हैं, यहाँ पे कॉल होगा, देन यहाँ पे, देन यहाँ पे, एंड उसके बाद वो इवेंट जो हमारी हैंडल हो रही है वहाँ पे जाएगा और वो यहाँ पे मुझे प्रोडक्ट देगा। मैं श्योर हूँ प्रोडक्ट ही देगा, फिर भी बटन रखते हैं। तो जैसे तुम प्लस पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले तो वो बोलेगा कि भाई आईफोन ऐड करना है उसको, प्रोडक्ट तुमने दिया, प्रोडक्ट तुम्हारी आईफोन, ठीक है, तो ये तुम्हारा जो आप देखोगे तो वो तुम्हारा आईफोन है। उसके बाद तुम आगे जाओगे तो ViewModel का ऐड प्रोडक्ट कॉल होगा, तुमने बोला कि रिस्पॉन्स ये टाइप में आएगा एंड जो भी पैरामीटर है जो मेरा आईफोन है आप डाल दो, और उसको वो codable है, दैट मीन्स encodable कंफर्म कर रहा है, तो कोई दिक्कत उसमें नहीं है। और आप आगे बढ़ो, आगे बढ़ोगे तो तुमको सक्सेस आया कि भाई प्रोडक्ट ये वाली मिल रही है जो ऐड प्रोडक्ट सेल्फ तुमने लिखा था, तो वो बोल रहे हैं कि रिस्पॉन्स के अंदर जो है वो 101 एंड आईफोन दो चीज़ आ रही है। तो आपने जैसे ही न्यू प्रोडक्ट एडेड में इवेंट हैंडल किया तो वो व्यू वो जाएगा प्रोडक्ट लिस्ट में, और यहाँ पे जो ऑब्जर्व इवेंट हम कर रहे थे तो उसके अंदर यहाँ पे कॉल कर देगा कि भाई ये आ रहा है, आप करो, तो वो प्रिंट हो गया, ठीक है। सो आई होप गाइस कि आपको समझ में आ रहा है कि चेन किस तरीके से वर्क करी है इसके अंदर, ठीक है। बहुत सिंपल है, पहली बार है, नया होगा तो ऑब्वियसली डिफ़िकल्टी होगी, बट इसी तरीके से यूज़ करना है, ये एकदम प्रॉपर अप्रोच है। आजू बाजू थोड़ा तुम मॉडिफिकेशन कर सकते हो, बट द वे तुमको समझना है, तुमको फ्लो समझना है कि कैसे काम कर रहा है, कि भाई व्यू कंट्रोल है वो पैरामीटर भेज रहा है, ViewModel जो है वो हेडर बेडर सब उसके सर्विस में सब कुछ हो रहा है, ViewModel डायरेक्टली api का कॉल करके उसको रिस्पॉन्स डायरेक्ट दे दिया, और हम जो है वो Data Binding क्लोजर के थ्रू कर रहे हैं। प्रोटोकॉल डेलीगेट का भी यूज़ कर सकते हो, क्लोजर का भी कर सकते हो, जैसे मैंने पहले वीडियो में बोला था, सारे अप्रोच सही है। Data Binding की अप्रोच अगर कोई भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो MVVM ही फॉलो करता है, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। मेरा ये बंदा जो है वो सारी चीज़ें कर रहा है, इवेंट ऐड करता जाऊँगा मैं, ठीक है। और एक चीज़ और बताता हूँ मैं, व्यू ये यहाँ पे हमने ऐड प्रोडक्ट है तो इसको मैं यहाँ से निकाल के एक अलग से स्ट्रक्चर की फ़ाइल बना दो और जिससे तुमको समझ में आए, तुम भूल ना जाओ, ठीक है। वहाँ पे था इसलिए कि भाई ऐड प्रोडक्ट, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि गाइज प्रोडक्ट की बात चल रही है यहाँ पे, मतलब कि प्रोडक्ट एक मॉड्यूल है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो जो प्रोडक्ट होता है वो ऐड होगा, प्रोडक्ट डिलीट होगा, प्रोडक्ट गेट होगा, प्रोडक्ट अपडेट होगा, बरोबर। तो यहाँ पे कैसे करेंगे कि एंड पॉइंट आइटम के अंदर ये जो टाइप है तुम्हारी इतनी, उसके बाद यहाँ पे तुम सिर्फ प्रोडक्ट की बात कर रहे हो, क्योंकि हम प्रोडक्ट की ही बातें कर रहे हैं, हमारा मॉडल प्रोडक्ट के ऊपर है। तो ये जो चीज़ है उसको पूरा तुम यहाँ से लेके पूरा यहाँ से निकाल दो, ठीक है। एंड उसको जो वो यूटिलिटी में जाके यहाँ पे ऐसा लिख सकते हो कि प्रोडक्ट एंड पॉइंट, और आप यहाँ पे उसको पेस्ट कर दो जो हमारा था वो पूरा, और आप उसको बिल्ड करो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो बेसिकली हम प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पे तुम कोड रिफैक्टर करो, आप इसको राइट क्लिक करके रिफैक्टर करके रीनेम करो, ठीक है। ये एंड पॉइंट आइटम प्रॉपर लिखो कि भाई ये क्या है, तो ये है तुम्हारा प्रोडक्ट एंड पॉइंट आइटम या प्रोडक्ट एंड पॉइंट लिख सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। तो आप इसको बिल्ड करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये जो है तुम्हारा एंड पॉइंट टाइप है जो जो generic है, ठीक है, ये किसी पे के ऊपर डिपेंड नहीं है। आप जो भी तुम्हारा होगा, तुम्हारा एक पाथ होगा, तुम्हारी एक बेस यूआरएल होगी, उसमें से तुम्हारी एक मेन यूआरएल बनेगी, method होगी, गेट है या post है या जो भी अपडेट डिलीट जो भी है। उसके बाद body होगी अगर post होगा या अपडेट होगा उसकी, एंड हेडर होगा, वो गेट में भी होता है और post में भी होता है। ये चीज़ जो है वो generic है, तो उसको आप इस तरीके से लिख सकते हो। जैसे कि तुम बात करो प्रोडक्ट की, तो प्रोडक्ट के लिए मैंने अलग से मेरा बनाया कि जिसके अंदर दो केस है, एक प्रोडक्ट गेट हो रहा है तो मैं यहाँ पे ऐसा लिखता हूँ कि गेट, एंड दूसरा जो प्रोडक्ट है वो post कर रहा हूँ मैं, मैं प्रोडक्ट को ऐड कर रहा हूँ। और उसके बाद आप उसके अकॉर्डिंगली सारी चीज़ें कर सकते हो कि जो केस है उस आप मैनेज कर सकते हो। बेसिकली ना इसमें क्या होता है पता है, ये जो बेस यूआरएल ना एक ही होती है, बरोबर, क्योंकि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं हम लोग, इसलिए हमने दो रखी, बाकी एक ही होगी कि भाई तुम्हारी जो कंपनी है डॉट कॉम ख़त्म, तो वही तुम्हारा बेस यूआरएल होगा। तो यहाँ पे सिर्फ रिटर्न रिटर्न लिख के वो यूआरएल लिख दी ना जो कॉमन होती है, बट यहाँ पे अपने पास दो थी तो मेरे को केस लेना पड़ा, ठीक है। तुम्हारी method डिफाइन कर लो जिस तरीके से उस तरीके से। हमको ऐड प्रोडक्ट के अंदर का जो प्रोडक्ट है वो body में ही चाहिए, क्योंकि इसलिए हमने उसको यूज़ किया था, ठीक है। तो body में रिटर्न करना, इसमें body नहीं है तो इसमें मत करना, और हेडर आप कॉमन हेडर पास कर सकते हो, ठीक है। api मैनेजर के अंदर आप देख सकते हो तो codable है क्योंकि वो इनको डिकोड दोनों को हैंडल करेगा। आ, सबसे पहले तो हम लोग यूआरएल चेक करके method में रो वैल्यू जो भी गेट post होगी अपने आप से ले लेगा। body होगी तो ही जाएगी, मतलब गेट पे body नहीं होगी। हेडर, हाँ तो भाई हेडर जो भी कॉमन हेडर हमने बना के रखा है उसको यहाँ पे डिकोड बिकोड कर देगा। ये तुम्हारा कॉमन हेडर है। अगर तुमको ये सारा कोड निकालना है तो तुम बिंदास निकाल दो, ठीक है, क्योंकि इसकी ज़रूरत मुझे अभी, क्योंकि रखता हूँ मैं, ठीक है, कोई नहीं, क्योंकि काम आएगा आपको। और प्रोडक्ट लिस्ट, प्रोडक्ट जो तुम्हारा व्यू कंट्रोल है उसके अंदर सारी चीज़ें जो है वो हो रही है, ठीक है, सारी चीज़ें काफ़ी हद तक बहुत कम कोड है उसमें, तो सिंपल ही करना है, ठीक है। तो यही MVVM है और ये तुम्हारा पूरा प्रोडक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से उसको करना। और मैं यहाँ पे ये वाला कोड भी रख रहा हूँ जिसके अंदर हमने सिंपल किया था, सिंपल एकदम नॉर्मल, ठीक है, पूरा, कि जिसके अंदर कोई generic नहीं, ऐसा कुछ नहीं, सिंपल किया था। तो इसको एक बार रन करके मैं देख लेता हूँ, वो रिफैक्टर बीफैक्टर किया था तो कुछ गड़बड़ ना हुई उसमें, बाकी होती तो है ही नहीं, बट फिर भी एक बार देख लेता हूँ मैं। हम्म, ठीक है, सही है, ठीक है। तो आई होप गाइस कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड uh, कुछ भी तुमको क्वेरी लगे, कुछ भी है तो मेरे को बोलना। इसका जो कोड है वो गिटहब पे अवेलेबल होगा, आप मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, दे दूंगा। आप गिटहब का कोड डाउनलोड करके और वीडियो को कंपेयर करके, uh, देख देख के आप अच्छे से इसको सीखो। एंड कोई भी सजेशन हो, मतलब मोस्ट वेलकम गाइस, आप बोल सकते हो, मैं दूसरे वीडियो में उसको रिफैक्टर कर दूंगा। And thank you so much guys for watching this video. And अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और आपके दोस्तों के साथ शेयर करना। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक आप अच्छे से काम करो, कुछ हो तो मुझे बोलना, ठीक है। Thank you guys, bye bye, have a good day, bye.